Hello and welcome guys, स्वागत है आपका FANTASY DECENT CHALLENGER में। तो आज के इस वीडियो में हम लोग ICC Arabian T20 LEAGU की बात करेंगे, जो कि मैच होगा यहाँ पर सेवन डिस्ट्रिक्ट्स वर्सेस HBC के बीच में। तो चलिए दोनों ही टीम के प्लेयर पर एक बार नजर कर लेते हैं कि कौन से प्लेयर को हम लोग यहाँ से स्मॉल लीग में लेके जाएंगे, कौन से प्लेयर को हम लोग यहाँ से ग्रैंड लीग में पिक करेंगे, प्लस कौन सा प्लेयर हमारे लिए कैप्टन और वाइस कैप्टनशिप के लिए बेस्ट चॉइस रहेगा, उसके बारे में बात कर लेंगे। पिच रिपोर्ट देख लेते हैं एक बार, लास्ट में हमारी फैंटेसी टीम भी देख लेते हैं कि कौन से प्लेयर को हमें लेके जाना है और कौन से प्लेयर को हम लोग ऐसे ड्रॉप कर सकते हैं। सारी डिटेल्स इसी वीडियो में कवर करेंगे। तो चलिए फिर बिना किसी देरी के वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। तो बात करें इस मैच की, इससे पहले एक छोटी सी रिक्वेस्ट है कि यूट्यूब चैनल को अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया तो सबसे पहले यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लेना है, क्योंकि ये पूरी टूर्नामेंट हम लोग इसी यूट्यूब चैनल के ऊपर कवर करेंगे। इसके साथ साथ यहाँ से आपको और भी कई सारी टूर्नामेंट्स के वीडियोस मिलने वाले हैं, जैसे कि हम लोग यहाँ से वर्ल्ड कप भी पूरा कवर कर रहे हैं। इसके साथ साथ यहाँ से आपको CBFS T10 के वीडियोज़ मिल जाएंगे, ECS T10 है। इसके साथ साथ स्लैक T20 करके एक टूर्नामेंट शुरू हो गया है जो कि असम में खेला जाता है, तो उसको भी कवर करेंगे। तो मतलब ये सारे अच्छे मैचेस के वीडियो आपको यहीं पर मिलेंगे। तो यूट्यूब चैनल को सबसे पहले आपको सब्सक्राइब करना है, साथ ही मैं टेलीग्राम से भी जुड़िएगा, क्योंकि इस मैच की और आगे आने वाली सारे अच्छे मैच की फाइनल अपडेट और फाइनल मेरी स्मॉल लीग या ग्रैंड लीग की जो भी टीम रहेगी वो मैं आपको telegram channel पर देने वाला हूँ। और टेलीग्राम से जुड़ने के लिए लिंक मैंने नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हुआ है, आप लोग को उसी लिंक से telegram channel को ज्वाइन करना है। बात करते हैं इस मैच की। तो ये मैच रात को दस बजकर पंद्रह मिनट पर ICCA Arab academy ground number two Dubai UAE में खेला जाएगा। पिच रिपोर्ट की बात करते हैं तो पिच रिपोर्ट यहाँ पर बैटिंग के लिए अच्छी पिच है, हालांकि शॉर्ट बाउंड्रीज है, रन यहाँ पर अच्छे खासे बन सकते हैं। कई बार तो यहाँ पर ढाई सौ से भी ज़्यादा बने हुए, 280 के पार भी, यानी कि हाईएस्ट स्कोर की बात करूँ तो I think यहाँ से मैंने 287 तक तो स्कोर देखा हुआ है इसी ग्राउंड के ऊपर, तो काफ़ी अच्छे रन बनते हैं। डेढ़ सौ के प्लस मैंने मेंशन किए, बन सकते हैं। चेजिंग रिकॉर्ड में ज़्यादातर चेजिंग करने वाली टीम को एडवांटेज है, लेकिन पिछली आ, पांच मैच की बात की जाए तो जिसमें से चार बार पहले बैटिंग करने वाली टीम नहीं जीती, तो ये भी आंकड़े हैं, ध्यान में रखिएगा, इसमें भी कुछ बदलाव वगैरह हो सकता है। SVD की बात करते हैं जो कि ज़बरदस्त फॉर्म में चल रही है, तीनों फॉर्मेट में CBFS T10 हो गई, यहाँ पर ये हो गई, इसके साथ साथ इससे पहले भी CBFS T20 भी खेली थी, तो वहाँ पर भी तो मतलब अच्छे फॉर्म में। ओपनिंग की बात करूँ तो रईस अहमद अयान और मोहम्मद इरफान ने ओपनिंग करवाया। अभी देखो आपको बता दूं ये थोड़ा सा डिस्ट्रक्शन आ सकता है क्योंकि आज दीपावली है और बहुत सारी जगह पर आ, आगे पीछे आ, मतलब क्या बोले फटाखे फूट रहे हैं, तो इसके लिए क्षमा चाहूँगा, थोड़ा बहुत एडजस्ट कर लीजिएगा। वैसे भी दीपावली है भाई, त्यौहार है, <laughs> एंजॉय करने दीजिएगा। रईस अहमद अयान और यहाँ से मोहम्मद इरफान दोनों ही इंपॉर्टेंस हैं। इवन दोनों के दोनों प्लेयर हमारे लिए कैप्टन और वाइस कैप्टनशिप की चॉइस है, डेफिनेटली लेके जाना है। इसके अलावा से बात करते हैं हम लोग यहाँ पर सैयद हैदर वशीशा की। भाई साहब के बारे में मैंने आपको पहले भी बताया हुआ है, ये भाई साहब गजब का प्लेयर है यार, तगड़ा फाड़ता है, दो बार सिक्सटी प्लस कर चुका है इस टूर्नामेंट के अंदर। इनको जब भी ऊपर से खेलने का मौका मिलता है, तीसरा नंबर इनका फेवरेट है, जब भी वो तीसरे नंबर पर खेलते हैं वहाँ पर बड़ा धमाका ही होता है इनके नाम से। ज़बरदस्त फॉर्म में लेके जाएंगे। सीपी रिजवान जो कि वन ऑफ ज़बरदस्त प्लेयर, वन ऑफ ज़बरदस्त <laughs> one of the best player. और रिसेंटली फॉर्म की बात करूँ तो ठीक है, यहाँ पर कुछ खास परफॉर्मेंस नहीं है इनका। पिछली बार हालांकि कुछ थर्टी प्लस तीन बार रेगुलर किए थे, है ये इंटरनेशनल प्लेयर और यूएई की इंटरनेशनल टीम में खेलता है, लेकिन परफॉर्मेंस रिसेंटली ठीक ठाक है, कोई चॉइस ना मिले तो ट्राई करिएगा। हैदर ने पहले मैच के अंदर ओवर्स करवाई थी, जहाँ पर इनको एक विकेट मिली थी। दूसरी मैच की बात करूँ तो ओवर्स नहीं करवाई, लेकिन बैटिंग से तीस रन जरूर किए। टीम के कप्तान है, ट्राई करना चाहो तो कर सकते हैं। शाकिर खान ओके ओके रहेंगे, जेल में ट्राई करोगे, हालांकि दो बार ट्वेंटी प्लस कर चुका है, मतलब एक बार अट्ठाईस, एक बार उनतीस। इसके अलावा यहाँ से बात करते हैं शहजाद अली की, जो कि उनतीस रन किए इन्होंने। इसके साथ साथ यहाँ से बात करें हम लोग यहाँ पर हफीज़ अलमास, जो कि तीन बार पिछली तीनों मैच के अंदर विकेट निकाल रहे हैं और बैटिंग से एक बार पंद्रह और एक बार उन्नीस जैसे स्कोर किए थे। इंपॉर्टेंस की बात करें तो देखो ये रेगुलर तीन से चार ओवर्स की गेंदबाजी करवा रहे हैं और राइट आर्म मीडियम फास्ट गेंदबाज है और ये बंद भाई साहब जब भी ओवर्स करवाए था तब विकेट निकालता है, तो भरोसा कर सकते हैं, लेके जा सकते हैं। नबील अरशद ओवरऑल प्लेयर तो काफ़ी तगड़ा है, लेकिन यहाँ पर इनको ज़्यादा चांस नहीं मिल रहे बैटिंग करने के, ज़्यादा चांस नहीं मिल रहे, तो इसके लिए अभी के लिए हम लोग मतलब इनको नहीं ले जाके जाएंगे। बाकी Haider Ali as a player के साथ कप्तान वाइस कैप्टन सजेस्टेबल है, आप लोग इनको एज अ प्लेयर तो लेके जाएंगे, इवन कप्तान या वाइस कैप्टन कुछ हटके करना चाहो तो इनको कर सकते हैं। स्टार्टिंग ओवर्स की बात की जाए तो हफीज़ अलमास के साथ यहाँ पर हैदर अली है। डेथ ओवर्स की बात की जाए तो हैदर अली के साथ यहाँ पर अब्दुल गफ्फार है। इनके साथ साथ यहाँ पर बेंच में से भी कोई भी प्लेयर खेलेगा तो इनके स्टैट्स और उनके अपडेट वगैरह telegram channel पे मिलेंगे, तो जल्दी से telegram channel को ज्वाइन करना है और टेलीग्राम से जुड़ने के लिए लिंक मैंने नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हुआ है, आप लोग को उसी लिंक से telegram channel को ज्वाइन करना है। बात करते हैं हम लोग यहाँ पर टीम एसबीसी की। एचबीसी जो कि दो मैच के लिए दोनों की दोनों हार के आ रही है और यहाँ पर भी मैक्सिमम चांसेस हारने का ही है। SVD one of the best team है यहाँ पर, तो नाइन्टी परसेंटेज यहाँ पर नाइन्टी नाइन परसेंटेज यहाँ पर SVD जीतनी चाहिए। फिर Cricket है, कुछ अनहोनी हो सकती है, बाकी तो मैक्सिमम चांसेस यही है। ओपनिंग की बात करें तो यहाँ पर रजा अनवर और इनके साथ यहाँ पर साद अब्दुल अजीज़ ने ओपनिंग करवाया था, ये दोनों प्लेयर ने ओपनिंग करवाया था, साद अब्दुल अजीज़ और रजा अनवर। इसके पहले मैच के अंदर, पहले दोनों मैच के अंदर ओपनिंग हैदर अली भट्ट ने किया था, तो इसके मैंने हटाया नहीं, इस प्लेयर को वहाँ पर ही रखा है क्योंकि अगर खेलेगा तो ये ओपनिंग करवाएगा। यहाँ पर दोनों ही टॉप के प्लेयर हमारे लिए इतने इंपॉर्टेंस नहीं रहेंगे, रिस्की है, तो अभी के लिए हम लोग इनके ऊपर रिस्क नहीं लेंगे। हारून रशीद भट्ट भी ठीक ठाक है यहाँ पर, अगर कोई चॉइस ना मिले तभी ट्राई करेगा। बाकी शाहरुख हसन की बात करो तो इस प्लेयर के ऊपर आप लोग चाहो तो रिस्क ले सकते हो, ओवरऑल प्लेयर अच्छा है, दो बार यहाँ पर ओवर्स भी करवा चुका है, एक बार विकेट भी निकाल चुका है। हालांकि बैटिंग से मुझे इनसे बहुत ज़्यादा उम्मीदें थी, इकतालीस मैच के अंदर करीब चौवालीस के एवरेज से सोलह सौ उनतीस रन किए हुए इन्होंने, बाकी परफॉर्मेंस ठीक ठाक है। इसके अलावा से टुआन शमसुद्दीन की बात करते हैं जो कि टीम के कप्तान है, परफॉर्मेंस ठीक ठाक है। नोजेब नईम भी ठीक ठाक है यहाँ पर। देखो यहाँ से हमें ज़्यादा प्लेयर्स नहीं चाहिए, I think यहाँ पर दो से तीन प्लेयर बहुत है, क्योंकि हमारा फोकस पूरा यहाँ पर SVD के ऊपर ही रहेगा, तो यहाँ पर हम लोग ज़्यादा प्लेयर के ऊपर रिस्क नहीं लेने वाले हैं। हालांकि देखो यहाँ पर टॉप की बात करो, देखो यहाँ पर अगर हैदर अली भट्ट खेलते हैं तो इनको डेफिनेटली लेके जाएंगे, अच्छा प्लेयर है यहाँ पर।
आ, कुछ परफॉर्मेंस अगर देखेंगे आप लोग तो इनके देखने को मिलेंगे। बाकी ओवरऑल भी इससे पहले भी एक टूर्नामेंट के अंदर हैदर अली बैट रेगुलर खेले थे। I think यहाँ पर छः महीने पहले वो टूर्नामेंट थी, वहाँ पर रेगुलर हमारे कप्तान वाइस कप्तान हुआ करते थे। तो यही कुछ बातें अगर खेलते हैं तो यही इंपॉर्टेंस रहेंगे। बाकी टॉप के प्लेयर इतने में कुछ खास है नहीं। टुवान शमसुद्दीन जो कि टीम के कप्तान है, नोजेब नईम भी लास्ट मैच पहली बार खेले, इनके ओवरऑल आंकड़े या रिकॉर्ड जो भी रहेगा वो मैं अगर अगर खेलेंगे तो वो मैं आपको telegram channel पर प्रोवाइड करवा दूंगा। इसके अलावा ऐसे सीपी के मसूद की बात करते हैं, इस प्लेयर को आप लोग लेके जा सकते हैं क्योंकि ये बैटिंग और बॉलिंग दोनों ही से आपको सही एडवांटेज दे सकता है। तेरह मैच के अंदर करीब पच्चीस की एवरेज से एक सौ चौबीस रन है और दोनों मैच के अंदर परफॉर्मेंस की बात की जाए तो एक मैच के अंदर चौदह और एक मैच के अंदर इकतीस रन किए इन्होंने। इसके अलावा ऐसे नीलेश चंदा ने चैना ने इन्होंने लास्ट मैच के अंदर तीस रन किए और साथ में एक ओवर्स की गेंदबाजी भी करवाई थी। I think इनके भी आपको ओवरऑल रिकॉर्ड वगैरह मैं टेलीग्राम में दे दूंगा। तो दो प्लेयर के बाकी रह गए यहाँ पर नईम और चैना ने, ये दोनों प्लेयर अगर खेलेंगे तो इनके ओवरऑल रिकॉर्ड आपको telegram channel पे मिल जाएंगे, तो टेलीग्राम से जुड़े रहेगा। इसके अलावा से फहद मर्चेंट की बात करते हैं जो कि ओवरऑल प्लेयर तो तगड़ा है, लेकिन ये इतने नीचे क्यों खेल रहा है वो मेरे समझ से बाहर है। 110 मैच के अंदर करीब 40 की एवरेज से 1000 से प्लस में रन है, उन्नीस उन्नीस विकेट भी है। वो ज़्यादातर नहीं करवाएंगे, लेकिन है ये विकेट कीपर बल्लेबाज। परफॉर्मेंस तीनों मैच के अंदर कुछ खास नहीं किया क्योंकि इनको मौके नहीं मिल रहे, मतलब काफ़ी नीचे नौवें नंबर पर आ रहे हैं। और I think अगर ऊपर से खेलेंगे, टॉप में खेलेंगे तो I think थोड़े बहुत रन बना सकते हैं। इसके अलावा से विहार भुज, जिन्होंने सात लास्ट मैच के अंदर एक भुज तो मारा था, <laughs> मतलब तीन ओवर्स की गेंदबाजी करवाई थी जहाँ पर एक विकेट निकाला था। इसके अलावा से जिसान ठीक ठाक है, यहाँ पर तीनों दो मैच के लिए कुछ खास परफॉर्मेंस नहीं रहा, या फिर समझ लीजिएगा कि इनको मौके नहीं मिल रहे। स्टार्टिंग में यहाँ पर हसम और सीपी के मसूद और डेथ ओवर्स में अभी तक दो मैच हुई है, दोनों ही मैच के अंदर डेथ ओवर्स में गेंदबाजी आई ही नहीं है। या तो ये पहले बैटिंग करवाती है तो सामने वाली टीम कम ओवर में जीत जाती है, और या तो ये पहले गेंदबाजी करवाती है तो समझ लीजिएगा कि यहाँ पर पहले गेंदबाजी करवाएंगे तो यहाँ से पूरी ओवर्स हो गया आज। बेंच में से कोई भी प्लेयर खेलेगा तो इनके स्टैट्स और अपडेट वगैरह telegram channel पे मिलेंगे आपको, तो जल्दी से टेलीग्राम को ज्वाइन करना, लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में, और आप लोग को उसी लिंक से ज्वाइन करना है। अभी के लिए देख लेते हैं हमारी डेमो फैंटेसी टीम कौन सी हो सकती है, कौन से प्लेयर को लेकर जाना और कौन से प्लेयर को हम लोग ऐसे ड्रॉप कर सकते हैं। तो विकेट कीपिंग सेक्शन की बात की जाए तो ऐसे फारूक मर्चेंट को हम लोग ले रहे हैं क्योंकि इसके अलावा तीन प्लेयर बचते हैं, तीनों के तीनों यहाँ पर लास्ट मैच नहीं खेले थे I think यहाँ से। बैटिंग सेक्शन की बात करूँ तो सीपी रिजवान है, इनके साथ यहाँ पर विहार बूच को लिया है हमने, इसके साथ सैयद हैदर वशीशा है, इनके साथ मोहम्मद इरफान हमारी टीम का हिस्सा रहेंगे। बाकी ऑलराउंडर सेक्शन की बात की जाए तो यहाँ पर रईस अहमद अयान को हमने लिया है, इसके साथ यहाँ पर सीपी के मसूद है, इनके साथ यहाँ पर एन चैनानी हमारी टीम के अंदर रहेंगे। और बाकी बॉलिंग सेक्शन की बात करें तो अब्दुल गफ्फार है, इनके साथ हफीज़ अलमास है और हैदर अली हमारी टीम का हिस्सा रहेंगे। इसके अलावा यहाँ से नबील अरशद को आप लोग ट्राई कर सकते हैं, जो कि ऑप्शंस मैंने आपको दे दिए ऑलरेडी। टीम की बात करते हैं तो टीम कुछ इस तरह से रहेगी।
के कप्तान हमारे रहने वाले रईस अहमद अयान, वाइस कैप्टन रहेंगे मोहम्मद इरफान। इनके साथ साथ यहाँ से रिस्क आप लोग हैदर अली के ऊपर ले सकते हैं। बाकी तो टीम कुछ इस तरह से ही रहेगी, इसमें भी कुछ बदलाव वगैरह देखने को मिल सकते हैं। बदलाव जो भी रहेंगे वो लाइनअप के बाद रहेंगे और लाइनअप के बाद जहाँ पर भी रहेंगे वो रहेगा यहाँ पर टेलीग्राम, क्योंकि अपडेट हमारी जो भी रहती है या फिर मेरी स्मॉल लीग या ग्रैंड लीग की जो भी टीम रहती है वो मैं आपको टेलीग्राम में ही देता हूँ। तो जल्दी से टेलीग्राम को ज्वाइन करना है और टेलीग्राम से जुड़ने के लिए लिंक मैंने नीचे डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है, आप लोग को उसी लिंक से telegram channel को ज्वाइन करना है। वीडियो अगर अच्छा लगता है तो आप लोग लाइक कर सकते हैं, शेयर कर सकते हैं और यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, क्योंकि आगे आने वाली और अच्छे मैचेस के वीडियो आपको इसी यूट्यूब चैनल के ऊपर मिलने वाले हैं। तो मिलते हैं हम लोग अगले वीडियो में, तब तक आप लोग करोगे क्या, देखो करना कुछ नहीं, सिंपल सी बात है। वीडियो को आपको अच्छे से देखना है, अच्छे से एनालिसिस करनी है, अच्छे से अपने खुद की टीम बना के अच्छी खासी विनिंग करनी है। हम लोग मिलेंगे अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय, धन्यवाद, जय हिंद, जय भारत।